अब आते हैं यहाँ इस नए सिचुएशन पे। इस सिचुएशन में हमसे कह दिया गया है कि यहाँ पे हमें एक रहस्यमयी बॉक्स की जगह टोटल तीन रहस्यमयी बॉक्स दे दिए गए हैं। और इधर टोटल कितने बॉक्स हैं? One two three four five six seven eight nine. Total इधर नाइन वन के जी बॉक्सेस हैं। हमसे कहा गया है कि अब इस एक रहस्यमयी बक्से का वजन बताने के लिए। वेल, एक बात तो अच्छी है कि इन तीनों का वजन आपस में बराबर है। वो क्या है वो मुझे नहीं पता, लेकिन ये भी एक्स के जी का है, ये भी एक्स के जी का है और ये भी एक्स के जी का है। अब हमसे पूछा ये गया है कि इस एक रहस्यमयी बक्से का वजन बताने के लिए, तो मैं चाहूँगा सबसे पहले आप इस वीडियो को यहीं पे पॉज कर दीजिए और इसे खुद से एक बार करने की कोशिश कीजिए। तो I think आपने थोड़ा दिमाग लगाया होगा। तो चलिए अब हम इसे मिल के सोचते हैं। तो सबसे पहले चीज़ जो मेरे दिमाग में आ रही है वो ये है कि मैं यहाँ से ये दोनों बक्से हटा देता हूँ। अगर मैं यहाँ से ये दोनों बक्से हटा दूंगा तो मेरे पास सिर्फ एक यहाँ पे बक्सा बच जाएगा और इसका वज़न मैं आराम से निकाल सकता हूँ। लेकिन दिक्कत ये है कि मैंने यहाँ से ये दो बक्से तो हटा दिए, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि एक बक्सा यहाँ पे कितने बक्सों के बराबर है, क्योंकि अगर मैंने इधर से कुछ नहीं हटाया तब ये वेइंग स्केल तो इम्बैलेंस हो जाएगा और ये आ जाएगा नीचे और ये चले जाएगा ऊपर की तरफ। इसका मतलब मुझे इधर से भी कुछ हटाना पड़ेगा, लेकिन क्या ये तो मुझे नहीं पता, तो ऐसे तो मैं नहीं कर पाऊंगा। तो फिर से हम इसको सोचने की कोशिश करते हैं। तो हमारे पास ये आ गया। अब जैसा कि हमने सुना हुआ है कि अगर घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है, उसी तरीके से चलिए हम कुछ और तरीका सोचते हैं इसको देखने का। एक काम करते हैं, हम टोटल मास के टर्म्स में बात करते हैं। अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड की बात करूं तो यहाँ पे मेरे पास है total x plus x plus x, यानी कि थ्री एक्स केजीज, इतना मास लेफ्ट हैंड साइड पे रखा हुआ है। और अगर मैं राइट हैंड साइड की बात करूं तो यहाँ पे है one two three four five six seven eight nine, इधर टोटल नाइन केजीज रखे हुए हैं। अब अगर मैं इस लेफ्ट हैंड साइड में इस टोटल मास को वन थर्ड कर दूं, यानी कि मैं इसे वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं, या फिर इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर मैं इस टोटल मास को इस टोटल मास को थ्री से divide कर दूं तो मेरे पास कितना मास बच जाएगा। तो ऊपर नीचे मैं अगर थ्री से divide कर दूंगा तो ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो जाएंगे और मुझे मिल जाएगा मुझे मिल जाएगा एक्स केजीज, जो कि एक बक्से के बराबर है।
लेकिन अगर हम सिर्फ इस साइड के टोटल मास का वन थर्ड करेंगे तो गड़बड़ी हो जाएगी, क्योंकि इस साइड के मास का वन थर्ड करने का मतलब हुआ कि सिर्फ एक बक्सा लेना। इसको हम ऐसे शो कर देते हैं, यहाँ से हम ये दोनों बक्से हटा देते हैं। तो इसका मतलब हुआ कि हमने इसका सिर्फ एक तिहाई एक बॉक्स लिया है, सिर्फ एक्स केजीस लिए हैं। लेकिन अगर हम सिर्फ इस साइड ऐसा करें तब तो ये जो वेइंग स्केल है ये इम्बैलेंस हो जाएगा और ये नीचे की तरफ आ जाएगा और ये ऊपर की तरफ चला जाएगा। लेकिन ऐसा तो होना नहीं चाहिए, हमें तो किसी भी केस में इसको बराबर रखना है। तब एक काम करते हैं हम, हम इस साइड भी टोटल मास का हम लोग एक तिहाई यानी कि वन थर्ड कर देते हैं। यानी कि इस नाइन केजी का मैं अगर वन थर्ड ले लूं, नाइन केजी का, इस नाइन केजी का मैं वन थर्ड ले लूं, इसको वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करके, तो मेरे पास क्या बचेगा? तो इसको आप ऐसे भी कह सकते हैं कि हम नाइन को, हम नाइन को थ्री से divide कर रहे हैं। तो अगर मैं ऊपर और नीचे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में थ्री से divide करूं तो मेरे पास आ जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। तो ये आ गया मेरे पास इक्वल टू, तो ये आ गया मेरे पास इक्वल टू थ्री केजीज। तो अगर मैं बाकी डिब्बे यहाँ से हटा दूँ तो चलिए ये यहाँ से ये चारों हटा दिया हमने, ये चारों हटा दिया और ये दोनों भी हटा दिया। आप कोई भी हटा सकते हैं, हमको बस तीन कोई भी डिब्बे रखने हैं क्योंकि इनका वेट टोटल कितना हो जाएगा one plus one plus one यानी कि थ्री केजीज। इधर बचा हमारे पास एक्स और इधर बचा हमारे पास तीन वन के जी के डिब्बे यानी कि थ्री केजीज, और ये अभी भी बैलेंस्ड रह जाएगी, यानी कि जो मेरा एक्स है वो तीन केजी के बराबर हो जाएगा।